बच्चों आज हम कक्षा आट्वी की पुरत पाट्टे पुस्तक भारत की कोच का अध्यन करने जारे जिसमें हम चप्टर नंबर नवा पढ़ रहे जिसका शिर्षक है दो पुरुष्टबुमिया भारतिय और अंग्रेजी और इस पाट का यह सेशन नंबर चो होता है लेखक ने अगले परिच्चदों को अपने विचारों को वेक्त किया है और अगले परिच्चदों को उन्होंने टॉपिक दिया है उपसंहार फिर भी वह पुराना समोहन बना रहेगा और उसकी जनता के रुदय को बांदे रखेगा कि लेखक यहां पर कहे रहे है कि इस प्राकार के जब भारत अपने अस्तित्व को लेकर अपने अतित से संबंदी थे आज जो वर्तमान में आज हम जो भी देखते हैं उसका संबंद अतित से है लेकर केते हैं कि विस पर कोई विजया हासिल नहीं कर पायाओ, चाहे हर यूग की बात करो, कितनी भी समस्यां आए, आज भी हम देखते हैं कितनी भी समस्यां आए, लेकिन वह हमेशा जित उसकी होती आईए है हमें भारत में अतित और सुदूर की खोज में देश के बाहर नहीं जाना है, लेकर केते हैं कि भारत के बारे में जब हम पढ़ते हैं, तो उसके अस्तित्व के बारे में हमें जब जानकारी हासिर करनी होती है, तो उसके अतित के बारे में उसकी सुदूरता के मदूरता के बा अब देखो भारत के बहुततायत हमें दिखाई देती है उसकी सब्वेता संस्कृत के अलावा हमें बहुत सारी विशेष्टा उसके दिखाई देती है भोगोलिक दृष्टी कौन से फिर देखते हैं हम भारत के चारों और उसकी प्रकृतिक सुंदरता फैली हुई है और इस हर क्षेत्र में हमें उसका विकसित रुप दिखाई देता है अगर हम विदेशों में जाते है तो केवल वर्तमान के तलाश में अब देखो भारत के खो अब अधियास के बारे में हम पढ़ते है भारत को अगर हमें समझना है जानना है तब हम अगर उसको कोजने के लिए उ जैसे कि सामाजिक परिवर्तन वहतना रहता है, आधुनिक्ता में परिवर्तन दिखाई देता है, तो इस आधुनिक्ता को हमें चलते हुए उसकी वर्तमान स्थिती को हमें तलाश करने के लिए ही उसकी जरूरत परती है। यह तलाश जरूरी है, क्योंकि उससे अलग रहने का अर्थ है, पिछडापन और ख्षय. अब लेकर कहते हैं कि हमें तलाश करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जो कुछ है हमें हमारे देश में ही बहुत आयत प्रमान में मिलता है। विदेश में जाकर उसको खोजने की जरूरत नहीं है, लेकिन लेकर कहता है कि हमें उसकी तलाश करना जरूरी है, क्योंकि आज हमें अमारा अस्तित्व बनाए रखना है, समाज परिवर्तन होता है ना, तो आधुरिकता के इस बलबूते पर अगर हमें अपने देश को टिक हमें, हमारे अपने देश की प्रगति कर लेना चाहिए, और जब देश की प्रगति होगी, तो हमारा विकास और हमारा प्रगति निचित सोरूप से होगा, अगर हम तलाश नहीं करेंगे, तो उसे अलग रहकर अगर हम रहेंगे, सोचना चाहेंगे, तो वह हमारे लिए है इस आने वाले अंतर राश्र informed में हमें अपने वह में आ सकनी है अब देखें आट मैं जिवन से डो किसी अपने गाउrop पर उनको सब सारे चीज़ें मिल जाते थे इसलिए बाहर जाने के जरूरत नहीं पड़ता था लेकिन आज हम देखते हैं एक दुसरे से हमारा मिलना जुलना बढ़ गया है चाहे वह अन्य देशों के लोगों से किसी भी प्रकार से हम मिलते तो इस प्रकार से अंतराश्ट्रे हमारी बढ़ रही है इस आने वाली अंतराश्ट्रे वाद में हमें अपने भूमी का नीबाने तो हमें किसी भी प्रकार से हमें पिछरापन नहीं होना चाहिए हमें पीछे नहीं रहना है हमें हर क्षेत्र में आगे बढ़ना है इस देशे की पूर्ति के लिए हमें यात्रा करने चाहिए हर देश विदेश में जाकर हमें अच्छी चीजों को भारत में लाने चाहिए अब देखते हैं भारत हर क्षेत्र में विकसित हो रहा है चाहिए वह खेल का क्षेत्र हो पड़ाई का क्षेत्र हो या अन्य जो सामाजी कलाव होते हैं हर क्षेत्र में भारत विकसि और इसलिए हमें अन्य देशों में जाकर उनकी सब्भelyतां सनस्कूरती जो अच्छी चीजें हमें भारत में लाने चाहिए हाँ हमें उसके लिए यात्राइग करने चाहिए और जबाउत सरीज चीज़े चीज़ें और उन्हें समझ ना है लेकिन सच्ची अंतर राश्च्टा कोई ऐसी हमाई चीज नहीं है जिसके न कोई भुनियाद हो और न लंगरगा अब देखें हमें क्या करना है विचारों में परिवर्तन लाना है विचारों में आधुनिकतन लाना है बच्चे क्या करते है बहुत सारे चीजों को अपने पर देश का विकास कर पाएंगे हम आदुनिक शिक्षन की पध्धतियों को अपनाते हैं लेकिन उसका उन शिक्षन को गरहन करने के बाद हम विदेश में जाकर नोकरी करते हैं तो इसे क्या हो जाता है हमारे देश की विकास वहाँ पर रुख जाते हैं हमें अमारे पास जो नौलेज है जो कुछ हमारे पास अच्छी चीज़े हैं हमें उसका इस्तमाल करके भारत का विकास बढ़ाना चाहिए तो आर्तिक्ता भारत की बढ़ सकती है उसे अंतर राष्ट्रे वाद को राष्ट्रे संस्कुरती से बहार निकलना है और आज वस्वतंतरता समानता और सच्ची अंतर राष्ट्रेता के आधार पर ही उन्नती कर सकता है अब देखो हर शेत्र में संस्कृति के शेत्र में संस्कृति के शेत्र में तो हमें आगे बढ़ना है बहार के विदेशों की संस्कृति को भी अपनाना है लेकिन जो अच्छी चीज़े है उनको हमें अपनाना है जो पूरे चीज़े है उनको छोड़ देना है अब पूरे ची हमारे देश के हर नागरिक के विकास में जो चीज़े अच्छी लगती है उसको हमें जरूर अपनाना चाहिए आज वह स्वतंतरता हैं समानता हैं और सच्छी अंत्रश्टर के आदार पर उन्नती कर सकता हैं अब देखे उन्नती की बहुत मार्ग हमें मिल गए हैं तो उस उन् अब देखा हमने इस पुस्तक के माध्यम से लेखक ने हमारे इतियास को सामने रखा और हमारे देश की सांस्कृतिक, सामाजिक, राजनेतिक हर शेत्र को हमारे सामने रखा तो हमें गर्व होना चाहिए हमारे देश पर हमारे देश कोई मामूली देश नहीं है एक समय ऐसा था कि बहुत सारी विदेशे आकरमक आकर हमारे देश पर कबजा करना चाते थे जिस तरह से वो हमारे देश पर कब्दा कारना चाहते थे तो हमारा देश मामूली था उस समय भी नहीं नहीं हमारे देश उस समय मामूली था और नहीं आज भी हमारा देश मामूली है हम इस देश के नागरिक है और हम ऐसे देश के नागरिक है इसके लिए हमेशा हमें घर्व होना चाहिए हमें जन्मभूमी पर अपने देशमासियों पर अपनी संस्कृति अपने परमपराओं पर गर्व है अब देखे यहाँ एक मात्र ऐसा देश है जहाँ बहुत सारे समस्यों से घिरो होने के बावजुद भी जब अन्य आकरवनकारी आकर उसकी संभेताओं को क्या कर रहे थे अपना रहे थे तो भारत ने क्या किया अपने संस्कृति को तो बनाए रखा लेकिर उनके अच्छे सं संस्कारों को उनके संभेताओं को उनके संस्कारों को भी अपने अंदर समाहित कर लिया और ऐसे हमारी जन्मभूमी है जिसने हमें सदियों से अच्छे गूर्णों अमारे अतित के द्वारा हमें बहुत सारे अच्छे चीज़े दिये हैं और ऐसे इस जन्मभूमी पर हमें गर्व होना चाहिए, इस देश का हम एक नागरिक होने पर भी हमें गर्व होना चाहिए, अपनी सभेता, अपनी संस्कृति, अपनी परमपराव पर हमें गर्व होना चाहिए, यह गर्व किसे ऐसे रोमान चक अतित के लिए नहीं होना चाहिए, जिसे हम चिप्टे रहना चाह यह आते हैं नहीं अपने धंग से भिण और यह कम को समझने में से कोई कठिनाई होनी चाहिए को अब दीख़ें कोई कहता है इसलिए हमें देश पर गर्वन करना बिलकि हमें भावनेक रूप से अंतरतम से इसपर गर्व करना चाहिए जिसे हम चिप्टे रहना चाहते हैं आपने धंग से भिन और औरों के धंग से समझने में इसे कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए तो देखो यह एक मात्रा इसा देश है कि उसमें कोई भी अतित उसका चिप्पा नहीं है जो कुछ है पारदर्श है जिस प्रकार काच से सब ट्रांस्परेंट होता है उसी प्रकार हमारा देश भी किसी भी प्रकार से कठिनाई को समझने में दिक्कत नहीं लाता है बलकि वह बहुत आसान इसे हम उसको अपना सकते है चाहिए वह सब्वेता संस्कृति हर चीजों को हम अपना सकते है तो इस प्रकार लेकर कहते हैं कि हमें अपने देश पर इस देश के नागरिक होने पर हमेशा घर्व होना चाहिए इसके कारण हमें अपनी कमजोरिया और असफलताओं को कभी भी नहीं भूलना चाहिए और नहीं उनसे चुटकरा पाने के लिए हमारे इच्छा कुंटित नहीं होने चाहिए अब देखें लेकर केते हैं कि इस देश पर हमें गर्व होना चाहिए लेकिन जो हमारी कमजोरिया है जो हमारी असफलता है उनको हमें बुलना नहीं चाहिए और उनसे चुटकरा पाने के लिए हमारे इच्छा कुंटित नहीं होने चाहिए अब देखे बहुत सारी लोग ऐसे होते हैं कि वह चाहते कि भारत बहुत पिच्छा आज भी देश माना जाता है और इसलिए वह अन्ने देश में जाकर रहते हैं तो इस प्रकार की कुंटित इच्छा हमारे अंदर नहीं होने चाहिए इसलिए पहले कि हम मानविय सब्वत्या और प्रगतिकी गाड़ी में औरों के साथ अपनी सही जगर ले सके हमें अभी बहुत लंबा सपर तै करना है और बहुत सी कमी को पूरा करना है अब देखें लिकर केता है कि मानविय सब्वत्या और उसकी प्रगतिकी गाड़ी में औरों के साथ अपनी सही जगर ले सके आज के आधुनिकता युग में बहुत उतार चड़ाव आ रहे है बहुत देशों में बहुत सारे देखते हम किस प्रकार से उतार चड़ाव लगे रहे थे तो इस उतार-चड़ाओं के गाड़ी में हमें बेटना है और उसमें हमें पीछे नहीं हटना है वरकि उस गाड़ी की नईयां को हमें आगे बढ़ाना है हमें अभी बहुत लंबा समय तरह करना है इस देश की विकास में हमें बहुत लंबा समय तरह करना है और इसके साथ साथ जैसे की देखो अच्छी और बुरा है हमें अच्छता हमारे देश में जो अच्छी बाते है उसका तो हमें गर्व है लेकिन जो कमजोरियां है जो बुरी बाते है उनको उन कमजोरियों को उन बुरी बातों को हमें समाप्त करना है उन कमजोरियों को हमें चई अर्थ देकर उसके क्यों कमजोरियां है कौन-कौन सी उन कमजोरिय की कारण है उनकी मुल्टक जाकर उसे पुर्णताहां नश्ट करन है हमें जल्दी करनी है क्योंकि हमारे पास समय सिमीत है और दुनिया की रफ्तार लगातार तेजी से बढ़ती जा रहे हैं अतित में भारत दुसरे संस्कृते को अस्वागत करके उन्हें आत्मसत कर लेता था अब देखे लेकर यह चीजें सब कब लिख रहे हैं जब हो अमद बढ़ रही है लेकिर हमारी भारत को भी उस रफ्तार में हमें आगे बढ़ाना है भारत दुसरी संस्कृतिय को स्वागत करके उन्हें आत्मसत कर लेता था आज इस बात की कही अधिक आवशकता है क्योंकि हम भविश्य की उस एक दुनिया की तरप बढ़ रहे हैं जहां र राष्टरे संस्कृति में घूल जाएगी अब देखो, लेकर केते कि विकास की शेत्र में हमें आगे बढ़ना है, हमें नहींon की कर लेती है भारत लेकिन गरएप एक ऐसी दुनिया जहां राश्ट्रे संस्कृतियां मानो जाती की विकास में अंतराश्ट्रे संस्कृतियां से गुल जाती है। अपने समाज का अपने देश का विकास करना है कि जहां भी हमें कोई अच्छे ग्यान मिलता है। कि हम खुद का अपने समाज का अपने देश के विकास के लिए हम किसी पर डिपेंड नहीं रह सकते। हम किसी के कृपा के और सहारे के अभिलाशी नहीं है। इस तरह हम सच्चे भारती हैं और एश्याई होंगे और साथ ही एक अच्छे अंतराष्ट्रेवादी और विश्व नागरीक होंगे। तो इस प्रकार हमारे देश को अंतराष्ट्रेवादी और विश्व में एक बहतरिन देश के नागरीक होने पर हमें घर्वर हेगा। तो इस प्रकार लेखत ने इन परिश्दों के द्वारा अपने विचारों को व्यक्त किया है। देखते हैं कटिन परिश्चुदों का अर्थ अपराज है जिसे पराजित न किया जा सके जावरुक हर प्राकार की समझ रखना भहुत आयत भहुत अधिक रोमांचक रोमांचित करने वाला आत्मसाथ अपने में समाईत करना तो बचो इस प्रकार भारत की कोच इस पुस्तक के द्वारा लेखक ने हमें भारत के सांस्कृतिक, सामाजिक, राजनितिक हर शित्र का हमें विस्ताल से जनकरी दी यह पाट यहे पर खतम होता है धन्यवाद